दौलतमंद बनने का सपना देखते हैं तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग का समझना बहुत ज़रूरी है। इसकी ताकत को समझकर आप उन जगहों पर निवेश करें जहां आपको चक्रवृद्धि ब्याज का फायदा मिले और तेज और तेजी से मोटी रकम जमा हो जाए। आइए जानते हैं आज के वीडियो में। दरअसल ब्याज दो तरह का होता है, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंडिंग इंटरेस्ट। साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट में आपको एक निश्चित समय तक केवल प्रिंसिपल अमाउंट पर ही ब्याज मिलता है, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंडिंग इंटरेस्ट में आपको मूलधन के साथ उसके ब्याज पर भी ब्याज मिलता है। इसके कारण आपका निवेश तेजी से दोगुना और तीन गुना होता है। लंबी अवधि में कंपाउंडिंग इंटरेस्ट के जरिए काफ़ी मोटा फंड जुटाया जा सकता है। जानिए किन स्कीम में आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिल सकता है। एसआईपी यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान को आजकल काफ़ी पसंद किया जा रहा है। एसआईपी के जरिए म्यूचुअल फंड में निवेश किया जाता है और ये निवेश आप किस्तों में कर सकते हैं। एसआईपी में आप जितना लंबे समय के लिए आप निवेश करेंगे उतना ही बेहतर कंपाउंडिंग का फायदा ले सकेंगे। तो जो निवेशक मार्केट में ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं वह एसआईपी में कम जोखिम के साथ निवेश कर सकते हैं। मार्केट लिंक्ड होने के कारण इसमें गारंटीड रिटर्न नहीं मिलता, लेकिन आमतौर पर एसआईपी पर अनुमानित सालाना रिटर्न 12 प्रतिशत तक का माना जाता है। कई बार ये 14 से 15 प्रतिशत तक का भी मिल सकता है। लॉन्ग टर्म में एसआईपी के जरिए आप करोड़ों का फंड इकट्ठा कर सकते हैं। ppf यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड में कोई भी भारतीय नागरिक निवेश कर सकता है। इसे टैक्स बचाने और निवेश करने का सबसे पुराना और सुरक्षित साधन माना जाता है। ppf में लंबी अवधि में निवेश में आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिलता है। वर्तमान में ppf में सात दशमलव एक प्रतिशत का ब्याज मिल रहा है। ppf में पंद्रह साल तक का निवेश कर सकते हैं। मैच्योरिटी पर मिली राशि पूरी तरह से टैक्स फ्री होती है। नौकरी पेशा लोगों के लिए ईपीएफ निवेश का बेहतर विकल्प हो सकता है। epf में भी आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का फायदा मिलता है। साथ ही इस पर मिलने वाला ब्याज अन्य सेविंग स्कीम की तुलना में ज़्यादा होता है। मौजूद समय में पीएफ पर आठ दशमलव पच्चीस प्रतिशत के हिसाब से ब्याज मिल रहा है। आप चाहे तो vpf का विकल्प चुनकर ppf में अपना कंट्रीब्यूशन बढ़वा सकते हैं। इससे कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का फायदा ज़्यादा राशि पर मिलेगा और आप आसानी से अपने रिटायरमेंट तक का अच्छा खासा अमाउंट इकट्ठा कर सकते हैं। साथ ही इस रकम पर टैक्स का भी छूट का फायदा मिलता है। अगर आप एक मुश्त रकम जमा करके कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का फायदा लेना चाहते हैं तो फिक्स्ड डिपॉजिट में निवेश कर सकते हैं। यह सबसे सुरक्षित निवेश योजनाओं में से एक माना जाता है। एफडी बैंक या पोस्ट ऑफिस कहीं भी शुरू कर सकते हैं। अलग-अलग जगहों पर इस पर मिलने वाली ब्याज दर भी अलग-अलग होती है। आप तमाम जगहों पर ब्याज दर देखने के बाद कहाँ निवेश करना है ये फैसला कर सकते हैं।